नमस्कार, मैं हूँ राम प्रकाश राय। Uttar Pradesh की राजनीति में इस समय Ramcharitmanas को लेकर के गर्मी चाहिए हुई है। Samajwadi Party की तरफ से एमएलसी Swami Prasad Maurya ने Ramcharitmanas को लेकर के एक बयान दिया। दरअसल इस पूरे मामले की शुरुआत हुई थी बिहार से। बिहार के जो शिक्षा मंत्री हैं प्रोफेसर चंद्रशेखर, उन्होंने पहले Ramcharitmanas के कुछ दोहों चौपाइयों का हवाला उदाहरण देते हुए एक बयान दिया। उस बयान के बाद राजनीतिक पूरा जो है सियासी भूचाल आ गया। कई तरफ से हमले हुए उनके ऊपर। भारतीय जनता पार्टी सहित तमाम जो हिंदूवादी संगठन थे उन्होंने उनके ऊपर जो है आक्रामक, पूरे सारे आक्रामक हो गए थे। पर अभी वो मामला चल ही रहा था, इसी बीच Swami Prasad Maurya ने भी एक बयान दे दिया। Swami Prasad Maurya ने Ramcharitmanas की चौपाई का उल्लेख करते हुए ये कहा कि कुछ उसमें जाति सूचक शब्द हैं, कुछ लोगों पर अपमान, कुछ लोगों के अपमान होता है तो उसको उन पंक्तियों को Ramcharitmanas से निकाल देना चाहिए, या फिर उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि गोस्वामी तुलसीदास रचित जो Ramcharitmanas है उस पर बैन लगा देना चाहिए। ये बयान आता है Swami Prasad Maurya का। इसके बाद शुरू होती है सारी कहानी। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लोग उनके ऊपर आक्रामक हो जाते हैं। यहाँ तक तो सब ठीक होता है, पर जब खुद Samajwadi Party में उनका विरोध होने लगता है तो Swami Prasad Maurya की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई देने लगती हैं। दरअसल Samajwadi Party के तमाम विधायक थे जिन्होंने अखिलेश यादव से कांटेक्ट किया। अखिलेश यादव से उन्होंने बात की, उन्होंने अखिलेश यादव से बात करके अपनी आपत्ति दर्ज कराई। उन्होंने कहा कि Swami Prasad Maurya का ये बयान गलत है, जिसके बाद अखिलेश यादव भी Swami Prasad Maurya के बयान से बचते हुए दिखाई देने लगे। अखिलेश यादव के जो Samajwadi Party है, Samajwadi Party के अंदर ही जो तमाम नेता हैं, तमाम विधायक हैं, वो Swami Prasad Maurya के बयान से इत्तेफाक नहीं रखते, उनसे बल्कि वो उस मुद्दे पर नाराजगी दिखा चुके हैं। सार्वजनिक बयान भी इसको लेकर के आए हुए हैं। जगह जगह पर तमाम हिंदूवादी संगठन जो है अलग अलग जिलों में इसको लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं, उनके बयान पर जो है आपत्ति दर्ज करा रहे हैं। कई एक तरफ जहां चूंकि मौनी अमावस्या को लेकर के चीज़ें चल रही थी, हिंदू वहाँ पे मेले चल रहे थे, तमाम जो है धर्म सम्मेलन चल रहे थे, तो ऐसे में इस समय Swami Prasad Maurya का इस तरीके का बयान आना, जिस बयान को लेकर के पहले से ही एक विवाद चल रहा था, निश्चित तौर पर ये जो है वो Samajwadi Party की मुश्किलें बढ़ाने वाला है। Samajwadi Party के अंदर खाने भी इसका विरोध हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी भी इसका विरोध कर रही है। तमाम जो हिंदूवादी संगठन है वो Swami Prasad Maurya के विरोध में उतर आए हैं। जगह जगह पर इसको लेकर के प्रदर्शन हो रहे हैं। Swami Prasad Maurya का पुतला फूंका जा रहा है। लखनऊ के एक मंदिर में इस Swami Prasad Maurya की फोटो के साथ पोस्टर लगाया गया है कि अधर्मी Swami Prasad Maurya का मंदिर में प्रवेश वर्जित है। तो इस तरीके की चीजें अब Swami Prasad Maurya के खिलाफ आने लगी हैं। Swami Prasad Maurya के इस बयान पर इतना होहल्ला मचा है, इससे Samajwadi Party कहीं ना कहीं बैकफुट पर आ गई है। Samajwadi Party के अंदर खाने विधायक जो है वो नाराज़गी दिखा रहे हैं, उसका कारण है क्योंकि Samajwadi Party को भी ये दिख रहा है कि इससे जो सवर्ण हिंदू है वो कहीं ना कहीं नाराज होगा। हालांकि Ramcharitmanas को जो है वो केवल सवर्णों से जोड़कर नहीं देखा जाता। Ramcharitmanas जो है वो हिंदू धर्म में एक आस्था का केंद्र है। जब हिंदू धर्म में आस्था के तौर पर, एक विश्वास के तौर पर Ramcharitmanas को देखा जाता है, ऐसे में Swami Prasad Maurya जैसे वरिष्ठ नेता का ये बयान निश्चित तौर पर Samajwadi Party की मुश्किलें तो बढ़ा ही रहा है और इसी के चलते खुद उन्हीं की पार्टी के अंदर के कई नेताओं को उनके विरोध में उतरना पड़ा। वोट बैंक की जो राजनीति है, वोट बैंक की राजनीति के तहत यदि ये केवल सवर्ण ही नहीं बल्कि और भी ऐसी जातियों के लोग जिनको Samajwadi Party अपना कोर वोटर समझती है या जिनको अपने साथ जोड़ने के प्रयास में लगी हुई है, वो भी इससे नाराज होते हुए देखे जा रहे हैं। ऐसी परिस्थिति में भाजपा के लिए एक बड़ा मुद्दा मिल गया है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लगातार इनके ऊपर हमले हो रहे हैं। दूसरी तरफ इनके अपनी पार्टी के लोग इनसे पल्ला झाड़ रहे हैं। खुद शिवपाल सिंह यादव जब जसवंत नगर पहुंचे तो वहां उन्होंने मीडिया से बातचीत की। मीडिया से बातचीत करते हुए उनसे जब सवाल पूछा गया इसको लेकर के, तो उन्होंने कहा कि ये जो बयान है Swami Prasad Maurya का, ये उनका निजी बयान है, ये Samajwadi Party का बयान नहीं है। तो शिवपाल सिंह यादव सहित तमाम वरिष्ठ नेता, चाहे वो शिवपाल सिंह यादव हों, अखिलेश यादव हों या Samajwadi Party के वरिष्ठ नेता रहे हों या दूसरे कई ऐसे विधायक जो Samajwadi Party से संबंध रखते हैं, उन सबने Swami Prasad Maurya से किनारा करना शुरू कर दिया है। तो इस मामले में Swami Prasad Maurya जो है वो फिलहाल घिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। Swami Prasad Maurya चूंकि पहले भारतीय जनता पार्टी में थे, फिर 2022 विधानसभा चुनाव के पहले वो Samajwadi Party में चले गए थे, इसलिए Samajwadi Party के कई विधायक, कई नेता ये कह रहे हैं कि जो Swami Prasad Maurya हैं वो समाजवादी नहीं है। अगर वो समाजवादी होते तो उनको ये चीज़ें पता होती। यहाँ तक कि उनको उनके ही पार्टी के विधायक ने Ramcharitmanas से लेकर के और राम मनोहर लोहिया तक का विचार जो है वो पढ़ने का उनको सुझाव दे डाला कि आप लोहिया का विचार पढ़िए, फिर आपको जो है चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि क्या है, कैसे है। Swami Prasad Maurya फिलहाल इस मुद्दे पर अकेले हैं। बयान वो पहले भी तमाम सारे देते रहे हैं जिससे Samajwadi Party की मुश्किलें बढ़ती हैं। विधानसभा चुनाव के वक्त उन्होंने खुद को नेवला बता लिया था, वो उसको लेकर के भाजपा ने उनको खूब ट्रोल कराया और उसका फायदा भाजपा को हुआ, Samajwadi Party को उसका नुकसान उठाना पड़ा। इसके अलावा कई सारे ऐसे बयान हैं जो Samajwadi Party में आने के बाद Swami Prasad Maurya ने दिया। उन बयानों के चलते न केवल Swami Prasad Maurya की मुश्किलें बढ़ी बल्कि Samajwadi Party को उसका सीधा नुकसान हुआ और भारतीय जनता पार्टी को सीधा फायदा। भारतीय जनता पार्टी छोटे-छोटे मुद्दों को चूंकि भुनाती रहती है, इसलिए ये चीज़ें उनके लिए आसान है और उतना ही दूसरी तरफ वो भाजपा के लिए एक बिल्कुल ऑक्सीजन के टाइप का काम होता है और कुछ ऐसा ही ऑक्सीजन एक बार फिर Swami Prasad Maurya देने में कामयाब हो गए हैं। अब इसको लेकर के कई सारी सियासी विश्लेषण भी हो रहे हैं। चर्चा इस बात की भी शुरू हो गई है कि आखिर Swami Prasad Maurya ने यह बयान दिया क्यों। दरअसल Swami Prasad Maurya के इस बयान देने के पीछे कारण ये माना जा रहा है कि जो आ, मुद्दा गर्म था, सियासत उस पर पहले से चल रही थी। एक तरफ जहां प्रोफेसर चंद्रशेखर के बयान पर आ, उनकी पार्टी उनके साथ खड़ी है, वहां की सरकार उनके साथ खड़ी हुई दिखाई दे रही है, तो उनको ये लगा कि यहाँ भी इस तरीके के मुद्दे भुनाए जा सकते हैं।
ये मुद्दे वोट बैंक की राजनीति के अलावा कुछ नहीं थे। ये जाति समीकरण साधने की बात हो रही थी। उन्हें लगा कि इससे जो दलित समुदाय है जिनकी बात हो रही है उसमें उस तरीके के जिस चौपाई का जिक्र किया जा रहा है बार बार की ढोल गंवार शुद्ध पशुनारी, तो उसमें ये माना जा रहा था कि जो जिन लोगों को टारगेट किया जा रहा है, जो जातियां इसमें आ रही हैं, उनको साधा जाए। उनको साधने के तहत इस तरीके के बयान बिहार में भी आए थे और वैसे ही बयान यहां पर उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिल रहे हैं। Swami Prasad Maurya के इस बयान से Swami Prasad Maurya का क्या फायदा होगा, वो कितने समीकरण साध पाएंगे, कितनी जातियों को अपने साथ जोड़ पाएंगे, ये तो कहना मुश्किल है। पर यह तय है कि अभी साफ साफ ये दिखने लगा है कि Swami Prasad Maurya के साथ साथ Samajwadi Party की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। Swami Prasad Maurya के साथ साथ अखिलेश यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं। भाजपा को इसका फायदा, इस तरीके के बयान का फायदा पहले भी मिला है और आगे भी मिल रहा है। अभी भी भाजपा एक तरफ जहां अभी अखिलेश यादव लगातार भारतीय जनता पार्टी पर महंगाई, बेरोजगारी और तमाम मुद्दों को लेकर के हमलावर थे, अब वो बैकफुट पर दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में इस मुद्दे ने भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं फ्रंट फुट पर ला करके खड़ा कर दिया है और पूरी समाजवादी बैकफुट पर जाकर के खड़ी हो गई है। फ्रंट फुट पर बैटिंग करती हुई भाजपा Swami Prasad Maurya से लेकर के Samajwadi Party पर तक आक्रामक है। खबरें अब यहाँ भी चलनी शुरू हो गई हैं कि अखिलेश यादव इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और हो सकता है कि कोई बड़ा फैसला उन्हें लेना पड़ जाए। अगर अखिलेश यादव बड़ा फैसला लेते हैं तो निश्चित तौर पर Swami Prasad Maurya का बड़ा नुकसान होने जा रहा है और Swami Prasad Maurya के लिए कई सारे दरवाजे बंद हो जाएंगे। ऐसे में स्वामी प्रसाद का Swami Prasad Maurya का जो ये बयान है, जो उनके साथ जुड़े हुए लोग हैं, वो सारे भी इसका विरोध कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे को भुनाने में लगी हुई है। अब देखना यह होगा कि Swami Prasad Maurya इस पूरे चक्रव्यूह से निकल कैसे पाते हैं और Samajwadi Party इससे खुद को कैसे बचा पाती है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए ये ऑक्सीजन कितनी देर तक बना रह पाता है और उससे भाजपा को कितना लाभ हो पाता है। बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।